Hello students, welcome to definitesuccesspathshala. आज की इस पाठशाला में हम लेकर आए हैं कवि नागार्जुन जी को। आज हम जानने वाले हैं कवि नागार्जुन जी के जीवन परिचय को और उनके द्वारा रचित ढेर सारी रचनाओं और कृतियों को। तो उसको जाने उससे पहले हम आपको बता दें कि आपको definitesuccesspathshala के इस प्लेटफॉर्म के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना है, क्योंकि यहाँ पर आपकी सिर्फ पढ़ाई नहीं कराई जा रही, आपको बहुत सारी और एक्स्ट्रा नॉलेज भी दी जा रही है। तो इसलिए आपको ये काम ज़रूर से ज़रूर करना है, ठीक है। तो चलिए वापस आ जाते हैं आज के वीडियो में। आप देख रहे हैं यहाँ कवि नागार्जुन जी हैं और ये रहे उनके नाम, ठीक है। पिक्चर से आप देखकर अभी तक जान गए होंगे। तो इनके द्वारा लिखी कोई कविता आपने पढ़ी है? ध्यान से सोचिए, शायद पढ़ी है, हमने भी पढ़ी है। ये दंतुरित मुस्कान और फसल, याद आया? ये है हमारी क्लास टेंथ की कविता जो हमने पढ़ी है। तो जैसे हमने कहा कि बहुत सारे कवि ऐसे हैं जिनकी लिखी हुई कविताएं हमने पढ़ी हैं, लेकिन ऐसे बहुत से और भी कवि हैं जिनकी कविताएं हमने नहीं पढ़ी, नाम सुना है। लेकिन कुछ कवि ऐसे भी होंगे जो हम लेकर आएंगे जिनके तो नाम भी आपने नहीं सुने हैं। तो बस देखते रहिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। शुरू करते हैं कवि नागार्जुन जी का जीवन परिचय। तो उससे पहले एक उनका इनिशियल इंट्रो हो जाता है। क्या है नाम? है वैद्यनाथ मिश्र। नाम हम जानते हैं नागार्जुन, लेकिन उनका असली नाम क्या है? वैद्यनाथ मिश्र। उपनाम है नागार्जुन। जन्म हुआ 30 जून 1911 को। जन्म स्थान है सतलखा गांव, दरभंगा, बिहार में। मृत्यु हुई इनकी 5 नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानबे में। पिता का नाम है गोकुल मिश्र, माता का नाम उमा देवी। पेशा क्या रहा? कवि रहे, लेखक रहे और उपन्यासकार रहे। तो एक तरीके से हमने ये देखा कि इन्होंने गद्य और पद्य दोनों ही क्षेत्रों में कार्य किया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखते हुए चलना है। फिर प्रमुख रचनाएं हैं इनकी युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, खून और शोले, प्यासी पथिराई आंखें, भस्मांकुर, पुरानी जूतियों का कोरस, तालाब की मछलियां। तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जो ज़्यादा फेमस हुई हैं। तो इसलिए यहाँ पर अभी इनकी सारी रचनाएं हम लेकर आएंगे, जिस जिस क्षेत्र इन्होंने विधाओं में कार्य किया है सारी विधाएं हम पढ़ेंगे। भाषा, इन्होंने हिंदी भाषा में लेखन कार्य किया है। साहित्य काल इनका प्रगतिवादी काव्य धारा रहा है। तो आधुनिक काल में इन्होंने प्रगतिवादी काव्य धारा में कार्य किया है। विधाएं हैं इनकी कविता, काव्य, उपन्यास, कहानी। तो इन विधाओं में इन्होंने कार्य किया। पुरस्कार इनको मिला है साहित्य अकादमी पुरस्कार। इसके अलावा इन्हें और बहुत से पुरस्कार और सम्मान मिले हैं। तो अब हम पढ़ेंगे डिटेल में, जहां पर हम इनके जीवन के बारे में डिटेल में जानेंगे, इनकी रचना कृतियों के बारे में डिटेल में जानेंगे और मिले हुए सम्मान और उपहारों के बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कवि नागार्जुन जी का जीवन परिचय। नागार्जुन यानी कि वैद्यनाथ मिश्र का जन्म दरभंगा जिले के ए सतलखा ग्राम में सन 1911 ईस्वी में हुआ था।
उनका प्रारंभिक जीवन अभावों में का जीवन रहा। अभावों का मतलब आर्थिक स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं थी। जीवन के अभावों ने ही आगे चलकर उनके संघर्षशील व्यक्तित्व का निर्माण किया। तो मतलब आप जैसे कहते हैं ना कि हमारे पास अगर कोई चीज़ नहीं है तो उसे पाने के लिए हम संघर्ष करते हैं, तो वो संघर्षशील जीवन चलता रहा। व्यक्तिगत दुखों ने उन्हें मानवता के दुख को समझने की क्षमता प्रदान करी। तो उनकी पर्सनल लाइफ में बहुत सारे जो उतार चढ़ाव रहे, दुख रहे, जिसकी वजह से उन्होंने मानवता को भी समझा। कहते हैं ना, जब हम अपना दुख जानते हैं तो औरों के दुखों को भी समझने की कोशिश करते हैं, तो औरों के दुखों को भी उन्होंने समझा। उनके जीवन में यही रागनी उनकी रचनाओं में मुखर हुई, यानी कि जो ये उनके जीवन में जो कुछ भी रहा तो ये सारा उन्होंने अपनी कविताओं में भी निकाल के रखा है। इसी मनीषी कवि का देहावसान 5 नवंबर सन उन्नीस सौ अट्ठानबे को हो गया। तो जीवन के उतार चढ़ाव और चीज़ों की वजह से ये काफ़ी हद तक जो है इन्होंने अपनी रचनाओं में वो सारी चीज़ें उतारी, जिसकी वजह से वो रचनाएँ जो हैं वास्तविक जीवन से जुड़ी रही और लोगों द्वारा पसंद भी की गई। अब आ जाते हैं इनकी रचनाएँ। देखिए प्रमुख रचनाएँ क्या हैं। युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, खून और शोले, प्यासी पथिराई आंखें, भस्मांकुर जो कि एक खंड काव्य है, पुरानी जूतियों का कोरस, तालाब की मछलियां आदि नागार्जुन की प्रसिद्ध काव्य रचनाएं हैं। तो ये सभी क्या हैं, इनकी काव्य रचनाएं हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब इनके कविता संग्रह को देखिए, क्या है कविता संग्रह। युगधारा उन्नीस सौ तिरालीस में, सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनचास में, प्यासी पथिराई आंखें उन्नीस सौ बासठ में, तालाब की मछलियां उन्नीस सौ चौहत्तर में, तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी में, खिचड़ी विप्लव देखा हमने ए उन्नीस सौ अस्सी में, हजार हजार बाहों वाली उन्नीस सौ इक्यासी में, पुरानी जूतियों का कोरस उन्नीस सौ बयासी में। तो ये उनकी क्या है, कविता संग्रह हैं। जिस ईयर में सब ये प्रकाशित हुई हैं वो ईयर्स के साथ में है। आगे है कविता संग्रह रत्न गर्भ, ये उन्नीस सौ चौरासी में प्रकाशित हुई। ऐसे ही हम क्या, ऐसे ही तुम क्या उन्नीस सौ पिचासी में, आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने उन्नीस सौ छियासी में, इस गुब्बारे की छाया में उन्नीस सौ नब्बे, भूल जाओ पुराने सपने उन्नीस सौ चौरानबे, अपने खेत में उन्नीस सौ सत्तानबे। तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठानबे में उनकी मृत्यु हो गई थी, तो उन्नीस सौ सत्तानबे तक इनके कविता संग्रह प्रकाशित होते रहे हैं।
फिर उसके बाद देखिए इनके काव्य रहे भस्मांकुर और जो खंड काव्य है वो 1970 में प्रकाशित हुआ। भूमिजा जिसका डेट नहीं दिया गया है ये भी एक काव्य रहा। अब आ जाते हैं इनके द्वारा लिखित उपन्यास पे। तो अभी हमने इनका काव्य देखा, खंड काव्य देखा और कविता संग्रह देखा। अब हम देखने के लिए जा रहे हैं उनके द्वारा लिखित उपन्यास। उपन्यास क्या है देखिए, रतिनाथ की राच चाची, क्या है? रतिनाथ की चाची 1938 में, बल बलचनमा 1942 में, नई पौध 1943 में, बाबा बटेर बटेसर नाथ उन्नीस सौ चौवन में, वरुण के बेटे उन्नीस सौ सैंतालीस में, दुख मोचन उन्नीस सौ सैंतालीस में, कुंभीपाक उन्नीस सौ साठ में, चंपा कुंभीपाक उन्नीस सौ बहत्तर, हीरक जयंती उन्नीस सौ बासठ, अभिनंदन हीरक जयंती। तो ध्यान रखिए, जैसे मैंने अभी यहाँ पर आपको बताया, ध्यान दीजिए, कुंभीपाक जो है 1960 में रिलीज हुई, फिर उसके बाद में चंपा रिलीज हुई उन्नीस सौ बहत्तर में, ये कुंभीपाक का ही सेकंड पार्ट था। हीरक जयंती उन्नीस सौ बासठ में, अभिनंदन हीरक जयंती का सेकंड पार्ट है उन्नीस सौ उनहत्तर में। फिर है उग्र तारा उन्नीस में, जमनिया का बाबा उन्नीस सौ अड़सठ में, इमरतिया जमनिया का बाबा का आगे का पार्ट है उन्नीस सौ अड़सठ में, गरीबदास उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो ये सभी क्या चल रहे हैं, उनके उपन्यास। अब आ जाते हैं संस्मरण। संस्मरण क्या होता है? खुद अपने ही जीवन से निकली हुई कुछ बातों को हम जब संकलित करके लिखते हैं तो वो संस्मरण हो जाते हैं। यहाँ पर उनका एक संस्मरण है, एक व्यक्ति एक युग उन्नीस सौ तिरसठ में। फिर उसके बाद आते हैं कहानी संग्रह, एक और है आसमान में चंदा तैरे, क्या? आसमान में चंदा तैरे, वो है उन्नीस सौ बासठ में। आलेख संग्रह है अन, अन्नहीनम क्रियाहीनम उन्नीस सौ तिरासी में, बल्लभ बल्लभो ने नाथ ये उन्नीस सौ उनसठ में है। फिर उनके बाल साहित्य हैं, यानी कि उन्होंने बच्चों के लिए भी लेखन कार्य किया है। अब बाल साहित्य क्या है? कथा मंजरी भाग एक उन्नीस सौ अड़तालीस में, फिर एक कथा मंजरी भाग दो उन्नीस सौ अट्ठावन में, मर्यादा पुरुषोत्तम राम उन्नीस सौ पचपन, उसी को अन्य नामों से जाना जाता है भगवान राम, मर्यादा पुरुषोत्तम राम आदि के नाम से। फिर आते हैं विद्यापति की कहानियां उन्नीस सौ चौंसठ में। तो ये सभी उनके बाल साहित्य रहे। अब नागार्जुन ने मैथिली रचनाएं की हैं, मैथिली भाषा में जो रचनाएं करी हैं उनको देखते हैं क्या है।
चित्रा, ये एक कविता संग्रह है उन्नीस सौ उनचास में। फिर है पत्रहीन नग्न गाछ उन्नीस सौ सड़सठ में, पका है यह कटहल उन्नीस सौ चौरानबे में, पारो उपन्यास 1946 में, उन्नीस नव तुरनिया उन्नीस सौ चौवन में। अब बंगला रचना है मैं मिलिट्री का बूढ़ा घोड़ा उन्नीस सौ सत्तानबे में, ये बांग्ला में लिखी हुई उनकी रचना है। ये सारी उनकी रचनाएं हमने देखी। देखिए उन्होंने कई भाषाओं में भी कार्य किया, कई वर्ग क्षेत्रों में जहाँ काव्य में किया वहीं गद्य में भी उन्होंने खूब अच्छा काम किया। तो जब इतना सारा काम किया तो इन्हें बहुत सारे सम्मान भी प्राप्त हुए हैं। अब वो सम्मान क्या है देखिए, साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला मैथिली भाषा में लिखित पत्रहीन नग्न गाछ के लिए। तो ये उनकी जो थी क्या कहते हैं रचना मैथिली भाषा की, उसके लिए इनको उन्नीस सौ उनहत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था। भारत भारती सम्मान उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान लखनऊ द्वारा उन्हें प्रदान किया गया। मैथिली शरण गुप्त सम्मान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान किया गया। राजेंद्र शिखर सम्मान उन्नीस सौ चौवन में बिहार सरकार द्वारा प्राप्त किया गया। राहुल सांकृत्यायन द्वारा सम्मान सम्मान जो है वो पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा प्रदान किया गया। तो इस तरीके से आपने देखा कि जो इन्होंने हर अलग क्षेत्र में काम किया, तो ये भी देखिए इन्हें अलग-अलग स्टेट द्वारा सम्मानित किया गया है। आप जहां पर देख रहे हो भारत सरकार द्वारा जहां दिया गया, वहीं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, अलग-अलग स्टेट्स में इन्हें बहुत सारे सम्मान प्रदान किए गए हैं। वो भी क्यों? क्योंकि भाई इनका लेखन कार्य ही इतना बृहत रहा जिसकी वजह से उन्हें इतने सारे पुरस्कार प्राप्त हैं। अच्छा, इनके जीवन के बारे में एक और है कि ये काफ़ी घुमक्कड़ शैली प्रवृत्ति के व्यक्ति रहे। तो घूमने की वजह से क्या हुआ ना कि इनका अलग-अलग जो क्या कहते हैं ना देखने का नज़रिया जो है वो काफ़ी वृहत रहा। तो उन्होंने वो सारी चीज़ों का भी इनको एडवांटेज मिला इनके लेखन कार्य में। तो इस तरीके से आपने देखा कवि नागार्जुन जी के बारे में। हम आगे और भी बहुत सारे कवि देखने वाले हैं, तो इसी तरीके से देखते रहिए। कोशिश कर रहे हैं हम ऑल्टरनेट डेज आपके लिए एक ना एक कवि लेकर आते रहें। तो जल्दी मिलेंगे फिर से एक नए कवि के साथ में। Thank you for watching, bye bye.